हाई फ्रेंड्स में रुपेश्या स्वावत करता हूं आपका मेरे यूट्यूब के राइड़ विंडो में और आज हम रिव्यू करने वाले हैं मेरे हिसाब से सबसे अच्छा जो अभी तक का चार्जर रहा है उसके बारे में उसके बेनिफिट प्लस पॉंट क्या है माइनस बेचाने क्या है वह सब चीज में बताने वाला हूं तो आगे वीडियो देखी है आपको quiz स्रिशन के और में लेकर जाता हूं तो तो थास्छर तो गाइस यह है वो छाडजर ढ़िम यहां पर यहां पर लगवा सकते हो या फिर यू नो एर पंप के लिए भी यह काम लगता है अगर आपकी गाड़ी पंचर होगे ट्यूब लेस्टा है पंप लगा के उसको सेट कर सकते हो ठीक है डारेक्ट कनेक्शन दिया हुआ है बैटरी पे तो सिफ यह स्विच ऑन अफ करना इगनेशन पर मैंने कोई उसका वायरिंग नहीं दे रखा है तो अगर आपको इगनेशन पर वायरिंग देना हो तो सबसे अच्छी बात है रियर मे अगर पीछे कुछ लगा रहे हो तो अगर खुद करना है तो वायरिंग का पूरा सिस्टम आप यहां लेके आ सकते हो यह ब्रेक स्विच है तो एक वायर ब्रेक स्विच में एक वायर अर्थिंग पर लगा लिगे तो आपको सीधा कनेक्शन मिल जाए है दूनों वायर आप देखिए कि कौन सा वायर आप कहां लगा रहे हो क्योंकि जैसे ही आप इगनेशन की ओन करने वाले आपको ब्रेक स्विच का करेंट जो है यहां से वह ऑपरेट कर लेगा ठीक है तो यह चीज है यह चार्जर वेरी नाइस क्वालिटी एंड बहुत ही ब अच्छे केबल के साथ ही है शायद मेरे मोटो एफॉर को जो 5000 अमेच बैटरी है ट्वेंटी से सिक्स्टी पसेंट 40 या 50 मिनिट में कर लेगा मतलब एक समझ यह ना 3000 मिली एंपियर बैटरी है तो उसको यह वनार में फूल चार्ज कर देता है इतना पावर फूल चार्जर ह माइने रखता है केबल अच्छा यूज करोगे तो ज्यादा आपको और पूट मिलना है तो वह चीज देखिए बेस्ट के बले अभी तक बेस्ट जो चार्जर है मेरे हिसाब से तो अगर कुछ जानना चाहते हो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर लीजिए उसका अंसर दे धांकियो रुपेशा साने गाप जहीं जय बारत